बारब अंकी की रामनगर विधान सभा सीट से भारते जंता पार्टे के विधायक शुरद कुमार अवस्थी से ये जुड़ा पूरा मामला है। बारब विधायक का पता बताने वालों को एक हजार रुपे का नगत इनाम दिया जाएगा। बारब विधायक को शेत्र की जंता का हाल चाल कूछने की चिंता नहीं। इन लोगों को यहां के जंता खोज रही है। जिन भाईयों को यह दोनों मानने मिल जाएं। वो उन्हें लेकर गाउं आए। विधायक को गाउं लाने वालों को एक अजार रुपे का नगत इनाम दिया जाएगा। गाउं की निवासी ने बताए कि हमारे विधायक जी चिनाफ जीतने के बाद एक भार भी यहां नहीं दिखाई पड़े हैं। वोट मांगने विधायक आए भी नहीं बल्कि उनके भाई आए थें। उन्होंने वादा किया था कि चिनाफ जीतने के बाद वो यहां के लोगों की सारी समझ से हल करा देंगी। लेकिन चिनाव जीतने के बाद ना तो विधायक जी यहां निजर आए हैं और ना ही उनके भाई दिखाए पड़े। आलम ये है कि हम लोग विधायक जी से मिलने जाती हैं वो मिलते भी नहीं। इसलिए हम लोगों ने उनकी गुमशुद्गी का पोस्ट लगाया है। हमारे विधायक जी सरदाउस थी जी जो चार साल पूर हम लोगों से क्यों लोट मांगने के विजह में आये थे गाउमें। उसके बास से आज तर गाउमें कभी किसी भी परसन से मिले नहीं। ना हाल चाल ना गाउमें आना। इस करोना काल के संकर में भी वो गाउमें एक बार भी नजर नहीं आया। कुछ पेशेंट्स संक्रमित थे जीने सेनिटाइजर्स मार्क्स मैडसिन्स मलब उचार की जहुरत थी लेकिन वो कभी गाउम आया नहीं। उसके चलतर गाउमनों ने मिलके विरोत किया। गाउम में जाके गली गली में पोश्टर लगाए। विदायकी हमारे लापता हो गया। लेकिन काम कुछ नहीं है, हम लोग बड़ा पस्याताब की हैं। अब तो बिल्कुल आके एकदम बेकार पार्टी हो गई, इसमें आप कोई गोड़ नहीं रही।